Hello guys, this is your YouTube channel market mover और यहाँ पे मिलते हैं आपको क्वालिटी वाले स्टॉक्स की डिटेल, साथ ही ऐसे स्टॉक्स की डिटेल जिस पे मोमेंटम आ सकती है और बहुत सारी स्टॉक मार्केट के रिगार्डिंग खबरें। तो अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा एंड ऑफ द वीडियो अगर वीडियो अच्छा लगे तो। देखिए, एक स्टॉक जो मार्केट पे 1000% का रिटर्न्स आपको निकाल के दे दिया है पिछले कुछ ही दिनों में, कुछ ही दिनों में, जी हाँ, एक साल के अंदर में 10 गुना कर दिया आपके पैसे को। और ये स्टॉक की कवरेज मैंने आपको चालीस पचास रुपये पे जब था तभी से मैं इस स्टॉक की कवरेज आपके पास दे रहा हूँ। और इतनी बड़ी टारगेट तो हमारी भी नहीं थी, बट बीच बीच में ऐसी ऐसी खबरें आती गई कि स्टॉक काफ़ी लंबे समय से आपको ऊपर ही जाता दिखा, बहुत कम प्रॉफिट बुकिंग हुई है और ये स्टॉक अभी पैसे अभी आपको मौका दे रहा है अपनी पोजीशन बनाने का, क्योंकि कुछ दिन पहले इस स्टॉक पे अपर सर्किट पे अपर सर्किट लगे जा रहा था, वो भी 20-20 परसेंट का अपर सर्किट लग रहा था, 5 परसेंट का नहीं 20 परसेंट का अपर सर्किट इस स्टॉक पे लग रहा था। तो अभी इस स्टॉक पे क्या किया जाए, सॉरी 20 परसेंट का नहीं 5 ही परसेंट का अपर सर्किट लगा लग रहा था, 20-20 रुपये ये ऊपर जा रहा था, ठीक है। तो अभी इस स्टॉक पे क्या किया जाए, देखिए स्टॉक का नाम है Adani green energy limited. Adani green energy आपको पता है कि कौन सी कामकाज करती है, पावर प्लांट और ये रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज पे काम करती है, basically solar and wind energy पे ये कामकाज करती है। देखिए ओवरऑल स्ट्रक्चर अगर देखा जाए तो मार्केट कैप बहुत बढ़ चुका है, क्योंकि स्टॉक का प्राइस बहुत ऊपर आ चुका है। अड़सठ हज़ार लगभग उनहत्तर हज़ार करोड़ की मार्केट कैप बन चुकी है। Return on capital employed, return on equity दोनों ठीक ठाक है, बट सेल्स देखिए, सेल्स 71.91% बहुत ही कम ऐसे स्टॉक्स का देखने को मिलेगा। लेकिन वहीं पे यहाँ पे देखिए डेट टू इक्विटी रेशियो 19.48% का, तो ये रेशियो बहुत ही अनएक्सपेक्ट अनएक्सेप्टेबल है और प्रमोटर्स की होल्डिंग में भी माल गिरवी रखा हुआ है, ठीक है। तो ये दो पैरामीटर्स इस स्टॉक के लिए काफ़ी ज़्यादा चिंतनीय होगा, लेकिन स्टॉक भाग रहा तो अभी आपको करना क्या, तो देखिए मैं एक बार आपको कंपनी की पूरी डिटेल्स दिखा दूं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि क्या करना है। जून 2017 में 190 करोड़ की सेल्स पहुंच जाती है 700 करोड़ के आसपास में, और ये कंसिस्टेंट ग्रोथ करती जा रही है और इसी के वजह से आग लगी हुई है इस स्टॉक पे। आपको पता है कि पूरा का पूरा नया सेक्टर है और इसके जैसा दिग्गज दूसरा कोई है नहीं अभी मार्केट पे, ठीक है। कंपनी लॉसेस पे जा रही थी और देखिए अचानक से ये 96 करोड़ का प्रॉफिट आई है। अभी भी मुझे ऐसा लगता है कि इस स्टॉक पे ओवरऑल अगर फंडामेंटल्स और रिजल्ट्स देखा जाए तो इतना ज़्यादा चलने की वजह नहीं थी 440, लेकिन ये एक अलग या अलग डायरेक्शन पे चल रहा है स्टॉक, इनके फंडामेंटल्स अलग चल रहे हैं और स्टॉक का प्राइस अलग चल रहा है। इसीलिए मैं आपको वीडियो इसीलिए बनवा बना रहा हूँ इस स्टॉक पे कि काफ़ी ज़्यादा ओवर बॉट जोन पे है स्टॉक पे, अभी लोअर सर्किट लगा हुआ, आपको पोजीशन बनाने का मन करेगा, लेकिन मैं यही कहूँगा कि देखते रहें, पोजीशन ना बनाएं, स्टॉक नीचे आना चाहिए और आपको बहुत नीचे मिलना चाहिए ये स्टॉक। देखिए खबरें इतनी बड़ी-बड़ी थी इसीलिए स्टॉक बहुत ऊपर तक चला गया। सोलर पावर जनरेशन में बहुत ज़बरदस्त काम कर रही है और 2025 तक इनका बहुत बड़ा टारगेट है, 25 गीगा गीगावाट का इनका टारगेट है, मेगावाट नहीं गीगावाट का, ठीक है। और इंजीनियरिंग कैपेबिलिटीज़ और जो भी चीज़ें आप यहाँ पे पढ़ लीजिएगा। मैं आपको इनकी प्लांट्स की ये सेटअप दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ें नज़र आ रही है और नीचे मैं आपको स्क्रीन पे दिखाऊँगा। तमिलनाडु में यहाँ पे देखिए 648 मेगावाट का सोलर पावर प्लांट, उसके बाद कर्नाटका में 150 मेगावाट का पावर प्लांट। देखिए किस तरह से सेटअप करती है, कितना बड़ा प्रोजेक्ट है। आप यहाँ पे स्क्रीन के जो इमेज नज़र आ रहे हैं ना, उस इमेज को देखने की कोशिश कीजिएगा। ये सोलर पैनल है, सोलर प्लेट्स कह सकते हैं, ये लगाया गया है और इससे कंडेंस करके स्टोर किया जाता है सोलर एनर्जी को, और वो हमें आ, आप करंट के तौर पर यूज किया जाता है। जो भी है इंजीनियरिंग पे हमें जाना नहीं, हमें तो स्टॉक मार्केट को देखना। पंजाब 100 मेगावाट, छत्तीसगढ़ 100 मेगावाट, मतलब छोटे-छोटे कस्बे पे, छोटे-छोटे जगहों पे जा जा के ये क्या कर रहे हैं, इस तरह के प्लांट सेटअप कर रहे हैं कि आगे जाके ये 25 गीगावाट में कन्वर्ट हो जाए। आपको पता है कि मेगावाट और गीगावाट में क्या कन्वर्जन है, अच्छी तरीके से पता। कर्नाटका, तेलंगाना, ठीक है, तो एक हज़ार चौबीस मेगावा mega megabyte is equal to होता है वन गीगाबाइट, ठीक है। तो ये गीगा जो है ना, ये दस पचास को जब दस पच्चीस को एक हज़ार पच्चीस मेगावाट हो जाएगा इंक्लूडिंग सब, तो ये कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह से आप इंक्लूड करते हुए चले जाइए, देखते जाइए, आपको पता चल जाएगा कि कब तक ये कंपनी अपने इस प्रोजेक्ट पे कंप्लीट करती है। क्यों? क्योंकि देखिए मैं स्क्रीन पे अभी आपको दिखाऊंगा, इनका जो प्रोजेक्ट है वो 2025 तक का बहुत बड़ा है। और अगर आप पूरी तरीके से जानना चाहते हैं इस कंपनी को तो इसके वेबसाइट पर आइए और ये जो पर्टिकुलर वीडियो यहाँ पे नज़र आ रही है ना सेगमेंट, ये वीडियो इसको प्ले कीजिए, आपको सारी चीज़ें आपको पता चल जाएगी, ठीक है। क्या प्रोजेक्ट है, कैसी कंपनी है, क्या करती है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। मैं आपको जो बताने वाला था देख लीजिए, ये यही वाली, एक मिनट आप वेट कीजिए, आपको स्क्रीन पे नज़र आ जाएगा।
देखिए यहाँ पे 2025 तक की कैपेसिटी इंस्टॉल कितना है, 25 गीगावाट का इनका पूरा का पूरा क्या है, आ, ये इनका स-, आ, काम करने का 2025 तक का पूरा मॉडल तैयार है और इसीलिए कंपनी पे आग लगी हुई है। पिछले कुछ दिनों से ये स्टॉक काफ़ी तेज़ हुआ था क्योंकि इनको सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्ट पैंतालीस हज़ार करोड़ की अदानी, अदानी विल्मर को मिली है इस कंपनी के थ्रू। तो ये एक बहुत बड़ा मतलब मल्टी बैगर बन चुका है। आप स्टॉक देखिए चालीस चौवालीस रुपये से चलता हुआ 400 तक पहुंच गया। यही है इंडियन, यही है स्टॉक मार्केट, यही है स्टॉक मार्केट जहां पे आपको फाइनेंशियल फ्रीडम आता है। देखिए 40 पे खरीद के 200 पे जिन लोगों ने बेच दिया वो क्या कर रहे होंगे, और ये स्टॉक नीचे आया था और जिन लोगों ने इसे बाई किया कहाँ पे है उनकी वैल्यू, और जो यहाँ पे सेल किया होगा कहाँ पे है वो। यही इंडियन स्टॉक मार्केट और लंबे समय का असली मज़ा अगर देखना चाहते हैं तो ये सभी स्टॉक है। बहुत दिनों की लिस्टिंग कंपनी नहीं है ये कंपनी अदानी ग्रीन। आप देख लीजिए 2018 के जुलाई में ये अट्ठाईस रुपये पे लिस्टिंग हुई थी कंपनी, आज साढ़े चार सौ पे ट्रेड कर रही है। मैं अभी भी कहता हूँ इस स्टॉक को नज़र पे बनाइए रखिए, बना के रखिए। स्टॉक पे गिरावट आती है, एक अच्छा खासा करेक्शन आता है तभी इस स्टॉक पे अभी बाइंग कीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा चल चुका है, ठीक है। और बाकी मर्जी आपकी, स्टॉक की क्वालिटी बहुत अच्छी है, ओवरऑल बहुत अच्छा काम कर रहा है, बहुत अच्छी कंपनी है, बहुत बड़े ग्रुप की कंपनी, अदानी ग्रुप की कंपनी है और इनोवेटिव आइडिया है इनके पास, ठीक है। ये सोलर पावर प्रोजेक्ट पे पहली ऐसी कंपनी है जो इतने बड़े पैमाने पे आ, अपना एनर्जी कंज्यूम कर रही, सॉरी ये मैन्युफैक्चरिंग कर रही है, आप एक तरीके से समझ सकते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग कर रही है, ठीक है ना। तो ये बहुत बड़ी कंपनी आगे चल के बन सकती है ऐसा मुझे लगता है। बट ओवरऑल इनका जो अभी का स्ट्रक्चर नज़र आ रहा फंडामेंटल, वो मुझे बहुत अच्छा अट्रैक्टिव नहीं लग रहा अकॉर्डिंग टू द प्राइस 440, ठीक है। ये 440 बहुत बड़ा प्राइस लग रहा है, नीचे आने दीजिए फिर मैं आपको वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताऊंगा। कहीं पे सर्किट लग जाएगा तो इसकी कोई गारंटी नहीं है। आप देख सकते हैं इस स्टॉक को वॉच लिस्ट पे लगा के, बट इस प्राइस पे मैं ये नहीं कहूँगा इस स्टॉक पे बनना चाहिए। ये रिव्यू इसलिए ज़रूरी था क्योंकि स्टॉक काफ़ी हाईलाइट हो चुका, तो लोग फंस सकते हैं। अब स्टॉक को नीचे आने दीजिए, ठंडा होने दीजिए, मैं यही कहना चाह रहा हूँ। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारा चैनल विजिट करने के लिए। वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो एक बार लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, थैंक यू.